के सलवाइब पर चाहीं वीडियो सब्सक्राइब करना चाहिए बाइख लोग कहते हैं कि भाई ये बाईक तो हमने देखी थी 1,90,000 रुपे की 1,80,000 रुपे का इंस्टेग्राम पर पोस्ट आ रहा था या एड आ रही थी यहां हम पता करते हैं तो वो 1,90,000 रही ए 1,80,000 रही जो भी XYZ प्राइस होता है वो होता है एक शोरूम प्राइस एक शोरूम प्राइस होता है जिसमें टैक्सेज या और अधर चीज़ें इंक्लिवड नहीं होती सिर्फ बाईक बाईक का बेस प्राइस होता है जो आपको शोरूम का प्राइस होता है उसके लावा आप जो एक्सिसरी इंस्टॉल कर वाऊगे या कोई भी दोकिमेंडेशन, रोड टैक्स या कोई भी चार्जिस जो लगते हैं प्लाइ होते हैं उन सब को मिला मिलू के तीस, चालिस, पचास हजार का अंतर और आ जाता है ओन रोड इसको बोलते हैं ओन रोड भाईक भो होती है एक शूरूम कुछ और होता है अगर उनकी आपने कभी बुकलेट ध्यान से बढ़ी है ध्यान दिया हो ना उसमें लिखा होता है आपको इस पीड पे विदाउट पिलन या ऐसे चलानी पड़ेगी भाईक और ऐसी हवा में चलानी पड़ेगी हवा के डिरेक्शन यह होगी तब जाके भाईक उतनी एवरेज देगी ठीक है तो यह चीज़े होती है वो कंपनी के हिसाफ से चलना पड़ता है तो जाके होता है ऐसे नहीं होता कि किसी ने बोल दिया तो हाँ मैं आपको फाइव रीजन बता रहा था यहाता है ना आर वन फाइफ फाइफ ठीक है तो उसमें आता है यहां मौर कलर्ड स्क्रीन है कलर डिस्प्ले है यह तो मैंने इसकी थोड़े डिम करी विए ब्राइट है बहुत जादा अभी डे में थोड़े आपको विजिबिल्टी में लग रहा होगा ब्राइट पहली चीज इसकी स्क्रीन डिस्प्ले बहुत जादा सुन्दर आई है जो न्यू मॉडल है फॉस्ट फॉल दूसरी चीज इसके जो कंट्रोल्स है वह यहां पर कर दिये गई है बटन कंट्रोल है आप डाउन लिफ्ट राइट तो मतलब आप यहां से अलग से कंट्रोल कर सकते हो इट गिफ्स फील ओफ आफ सूपर बाइक विद डाइट इसमें ट्रैक्शन कंट्रोल है सबसे बड़ी बात एलेडी स्क्रीन स्ट हो गया सेकेंड है कुएक शिफ्टर क्या होता है आपने जैसे फर्स गेर पर बाइक चार्ट करी पहला गेर लगाया बाइक चला ली रोड पर चल रही है जैसी यह 7000RPM से उपर निकलेगी तो विदाउड क्लश दबाए क्लश नी दबाना गेर को अब शिफ्ट कर देना गेर चेंज हो जाएगा बहुत स्मूदली और रेस चुड़नी नहीं है अपने साथ साथ इससे क्या होता है वीवी एक्टिबेट हो जाता है वेरियेबल वै सकते थे अब शिफ्ट आता था इसमें अब आटो क्लिपर भी आ गया है मतलब डाउन शिफ्ट भी करोगे विदाउड क्लश तो बहुत स्मूदली होगा ठीक है तो यह होगी आपकी सेकंड चीज थर्ड चीज इसके लुक्स अब मैं नहीं समझता अगर मैं किसी को ना बता अगी कि थोड़ी तो स्लो होई जाएगी ठीक है तो भई लुक्स में इसमें आपको हजार मिल रहे हैं हजार इंडिकेटर इतना बढ़िया कलर वेरियंट बैजिंग मिलती आरवन फैसें की यह ब्लू कलर के आरवन फैसकी फिर बैजिंग और यहां पर भी मिलती है यह अधर है और इतने क्लासिक लुक्स और ब्लू कलर के लॉइस बहुत ज़्यादा लगते हैं तो अफ्कोर्स आपको भाई खरीदने चीए तीन वीजन चौतर रीजन इसकी एवरेज इसकी माइलेज अधर बैक से बहुत ज़्यादा अच्छी है यहां माइस चीज पर काम करत सब्सक्राइब करते हैं तो यह अच्छी निकाल के दे सकती है नना को पिछली वीडियो में बताया था किसी की एवरेज 55 की भी आई है और डिफिनेटली आई भी होगी कोई बड़ी बात नहीं है फिस्त रीजन इसका में यह रहेगा इसका जो पॉस्चर है चलाने का बहु सब्सक्राइब करते हैं मेरे पूरे नीचे पहुंचते हैं मैं कमफरडेबली बाइक सीधी होती है कोई दिक्कत नहीं है बहुत बढ़िया स्मूदली चलती है सीधी चलती है और इसके साथ एक पूंट और एड़ करना चाहूंगा इसमें मिलता है ट्राक्शन कंट्रोल फी शेयर करना मत बूलना और थोड़ी बहुत इसमें मोडिफिकेशन आप कराके मिरर और एड़ करवा के बाहर से हलका सा तो आप इसमें और भी चेंजिस करवा सकते हैं इसको और जादा स्पोर्टी कर सकते हूं और एक रीजन और है अपसाइड डाउन फोक्स आ रहे हैं इस स्रेंज में कोई कंपनी इतने फीचर नहीं दे रही जितने हमा दे रही है और यहामा इतने सेक्षी लुक्स के साथ ड्यूल चैनल एबीएस न्यू एलीडी मीटर और हजार इंडिकेटर और सेक्षी लुक्स और कंफटेबल पोस्टर पीछे वाले के लिए थोड़ा 25 की स्पीड पर जा रही है तो सोचो कि कितनी बढ़िया इसमें इन्होंने काम किया हुआ जैपनीज और इंप्रूफ कर रहे हैं दिन बर दिन इंप्रूब्मेंट हुई है पहले जैसे थोड़ा वीली ले ले थी हलका सा इसमें जटका सा आता था जैसे मेरे 2022 आप तो गियर नॉमल होगे हैं तो यह बढ़िया रहेगा आपके और इसमाना चाहूंगा कि जो यहामा फीचर देरा है इस प्राइस रेंज में तो यह आपको कवर सागी में मिलेंगे फोर लाक प्रस में के टीम कभी कोई ऐसा हो नहीं है और के टीम में बहुत चीज़नी ऐसे हजाइड करनी है लेकिन अफसे डाउन फोक्स और इस जीज़ें एक कलर कॉंबिनेशन जो बनाया हुआ है तो के टीम बी इनीशल तौर के बस उसके बाद खतम हो जाती हो भाई भाग नहीं बाती फिर तो और और यह आते हैं इसमें और एक साल दो डेट साल अराम से चल जाते हैं और मतलब बढ़िया है काफी पावरफुल है किसी भी बारेश हो कुछ भी ओ खराब रास्ता हो हर जगह चलने के लिए बाइक बनी है और काफी स्ट्रॉंग बाइक है और और जादा काम करके इसको अच्छा बना दिया गया है तो बैटर आप इस बाइक को भाई करें और सिंगल से लेंडर बाई के तो क्या ही एक जॉस्ट्सांड होगा लेकिन फिर भी करें